फ्रांसीसी भविष्यवक्ता नास्त्रेदमस की भविष्यवाणी भारत के लिए भविष्यवाणी। फ्रांस, इटली, यूगोस्लाविया आदि अनेक देश कीटाणु युद्ध तथा अनेक हमलों के शिकार होंगे। तीनों ओर समुद्र से घिरे क्षेत्र में एक महापुरुष जन्म लेगा। इंसान एक दूसरे को मारकर खा जाएगा। इंग्लैंड में भयंकर विनाश होगा। अंत में भीषण सूखा पड़ेगा। मुर्दे भी अपनी कब्रों से बाहर निकल आएंगे। आगे रात को लोग सूर्य उदय होते देखेंगे। फ्रांसीसी भविष्यवक्ता नास्त्रेदमस की भविष्यवाणी। फ्रांस निवासी नास्त्रेदमस की भविष्यवाणियां जगत प्रसिद्ध हैं। पिछले करीब साढ़े चार सौ पचास साल पहले वे तांबे की एक तिपाई पर रखे कांच के पात्र में भरे जल में झांककर आने वाले वक्त को पहचाना। विश्व के तमाम देशों में भविष्य में घटित होने वाली घटनाओं को उन्होंने बताया था। भारत के लिए भविष्यवाणी। नास्त्रेदमस ने भारत के भविष्य के बारे में जैसे एक हजार आठ सौ सत्तावन की क्रांति, स्वतंत्रता संघर्ष, देश के नेताओं का सत्ता परिवर्तन, श्रीमती इंदिरा गांधी की मृत्यु और भारतीय राजनीति के बदलावों को जान लिया था। उन्होंने तो भारत के विश्व नेता बनने तक का संकेत दिया है। भविष्यवाणियों के कुछ अंश इस प्रकार हैं। निष्कासित महिला फिर से सत्ता पाएगी, पहले से शानदार वापसी और प्रबल होगा उसका शासन, मगर उसके दुश्मन साजिश करने वालों से मिलेंगे और सत्तर वर्ष की आयु से पहले उसकी मृत्यु तय है। एक महान पायलट प्रचंड बहुमत पाकर सत्ता में आएगा। अपनी नौकरी छोड़ वह अत्यंत ऊंचा स्थान लेगा। सात साल बाद वह काल कवलित हो जाएगा। एक बर्बर सेना का कृत्य वेनिस को आतंकित कर देगा। नीचतापूर्ण प्रतिहिंसा से भरी वह महिला अपने राजनेता के विरुद्ध साजिश करेगी, मगर उसे जाहिर नहीं करेगी, परंतु दोषी का पता शीघ्र ही चल जाएगा। पर सत्रह भीषण आतंक के रूप में सामने आएगी। कोयले सी काली औरत सदा के लिए गायब हो चुकी होगी। कमजोर दल सत्ता पाएगा, पहले एक फिर दूसरी जगह है, और उसके बाद पूरे संसार के अधिकांश भाग उसकी चपेट में आ जाएंगे। पांच नदियों के प्रख्यात एक द्वीप राष्ट्र में एक महान राजनेता का उदय होगा। इस राजनेता का नाम वरण या शरण जैसा होगा। वह एक शत्रु के उन्माद को हवा के जरिए समाप्त करेगा। इस कार्यवाही से छह लोग बचेंगे। ऐसा सम्राट या राजनेता भविष्य में अवश्य होगा। वह शीघ्र ही पूरी दुनिया का मुखिया होगा। उस महान सम्राट की ताकत बढ़ेगी। उसे पहले सभी प्यार करेंगे और बाद में वह भयंकर भयभीत करने वाला माना जाएगा। उसकी ख्याति आसमान चूमेगी और वह विजेता के रूप में सम्मान पाएगा। वह विश्व के बड़े देशों के साथ मिलकर एक महासंघ बनाने में कामयाब होगा। वह गैर ईसाई होगा।
फ्रांस, इटली, यूगोस्लाविया आदि अनेक देश कीटाणु युद्ध तथा अनेक हमलों के शिकार होंगे। बीसवीं सदी के अंत में एक अत्यंत विनाशकारी महायुद्ध में उलझेगा और हानि उठाएगा। जब बृहस्पति और शनि मेष राशि में होंगे तब बर्बादी शुरू होगी। बृहस्पति तथा शनि का मेष राशि में संयोग 2 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को होने वाला है। एक पनडुब्बी में तमाम हथियार और दस्तावेज लेकर वह व्यक्ति इटली के तट पर पहुंचेगा और युद्ध शुरू करेगा। उसका काफिला बहुत दूर से इतावली तट आएगा। चीन खुलकर सामने आएगा और तबाही मचेगी। फ्रांस, इटली, यूगोस्लाविया आदि अनेक देश कीटाणु युद्ध तथा अनेक हमलों के शिकार होंगे। पोप बंदी बना लिए जाएंगे। इस मोड़ पर फ्रांस पूरे जोर शोर से मुकाबले पर उतर आएगा। तब आक्रमणकारी बचाव का कोई रास्ता न देखकर एक नया हथियार प्रयोग करेगा। यह एक तरह की पनडुब्बीनुमा टैंक हो सकता है। अचानक ही यह शस्त्र तहलका मचा देगा। इसी दौरान इंग्लैंड डूब जाएगा। महान ब्रिटेन इटली युद्ध में फंसा होगा। कभी का नौसैनिक शेर इंग्लैंड निराश और आतंकित होगा। नागरिक भागेंगे मगर ढाई लाख डूब ही जाएंगे। उत्तर पश्चिम में भूकंप आएगा, जबकि इंग्लैंड आधा डूब चुका होगा। शांति सो रही होगी, युद्ध जागा हुआ होगा। लंदन में एक गिरजाघर में दरार से विनाश होगा। ईस्टर के समय तीनों ओर समुद्र से घिरे क्षेत्र में एक महापुरुष जन्म लेगा। तीनों ओर समुद्र से घिरे क्षेत्र में एक महापुरुष जन्म लेगा जो बृहस्पतिवार को अपना अवकाश दिवस घोषित करेगा। उसकी प्रशंसा, प्रसिद्धि, सत्ता और शक्ति बढ़ती जाएगी और भूमि व समुद्र में उस जैसा शक्तिमान कोई ना होगा। आने वाले समय में स्विस बैंकों में जनता से छिपाई गई दौलत जमा की जाएगी और सरकारें स्विस बैंकों पर दबाव डालकर हिसाब किताब मालूम करने की कोशिश करेंगी। गलत तरीकों से जमा धन का हिसाब स्विस बैंकों को देना होगा। भूत पूजा की भावना को समाप्त करने वाले एक ऐसे व्यक्ति का उदय होगा जो बाद में विचार बदलकर लोगों की भलाई और आपसी मतभेद की दीवारों को ढाने में लग जाएगा। वह व्यक्ति सम्मोहन करने वाली प्रतिभा रखता होगा, वह असाधारण वक्ता होगा। एक ऐसे संगठन का जन्म होगा जो संसार में रक्तपात तथा युद्ध को रोक सकेगा। जो काम हथियार नहीं कर पाएंगे वह उस व्यक्ति की मीठी जुबान कर दिखाएगी। इंसान एक दूसरे को मारकर खा जाएगा। अनचाहे पक्षी की आवाज सुनी जाएंगी। मकानों की चिमनी पर गेहूं इतना महंगा हो जाएगा कि इंसान एक दूसरे को नोच खाना सस्ता समझेगा। सुबह सूर्योदय के वक्त एक भीषण आग दिखेगी, धमाका और उत्तर की ओर फैलती रोशनी, संपूर्ण पृथ्वी पर मौतों तथा चीखों का तांडव। मौत लोगों की प्रतीक्षा करेगी, हथियारों, आग और बीमारियों के वेश में। सुनहरे रंग की आग धरती पर फैलेगी। ऊंचे स्थान से नीचे मानवता का व्यापक विनाश और मासूम बच्चों की लाशें। कुछ अधमरे ही रह जाएंगे और घमंडी बचकर भाग जाएंगे।
इंग्लैंड में भयंकर विनाश होगा। राम की भूमि को फ्रांसीसी पाव तले रौदेंगे, देखता हूँ, मगर फ्रांसीसियों का अभियान चकनाचूर हो जाएगा जब वो उत्तरी हवाओं में फंस जाएंगे। इंग्लैंड में इतना भयंकर विनाश होगा कि युद्ध के अचंभों के अलावा कुछ सुनाई नहीं देगा। इतना भयानक हमला होगा कि लोग भूमि के नीचे शरण लेंगे। परिवर्तन बहुत सख्त होगा। अश्लीलता, नग्नता, अवैध वेश्यावृत्ति, ड्रेस, नंगी पत्रिकाएं, पुस्तकें, फिल्में, नारी देह का खुला वह गंदा प्रदर्शन एक समय समाज की मानसिकता को विकृत कर देगा। देह सुख के लोभियों की प्रसन्नता के लिए कानून की आड़ करके जहर बिकेगा। नारी का हर जगह इस्तेमाल होगा। युवा प्रतिभा और बुद्धि को विकृत करके रख देगा। पवित्र पक्षी भी अपने पंख सम्मान से झुक आएगा। जब आएगा महान न्यायदानी, वह उठाएगा दोनों को और कुचलेगा बागियों का उसके जैसा फिर न कोई होगा। वह विश्व नेता दुनिया के बीच में गुलाब होगा। जनता का खून गिरेगा। लोग सच बोलने को मुंह बंद रखेंगे, फिर जरूरत के समय प्रतीक्षा करने पर भी वह विलंब करेगा। अंत में भीषण सूखा पड़ेगा। अंत में एक भीषण सूखा पड़ेगा। समुद्र में मछली, नदी और झील उबलेगी। आकाश में आग की वजह से लोग मुसीबत में पड़ेंगे। अंतरिक्ष से कोई चक्कर लगाती हुई चीज गिरने से उत्तरी गोलार्ध में विनाश लीला होगी। अंतरिक्ष से बारिश होगी और एक भयंकर अकाल तथा महामारी आएगी। एक समय ऐसा आने वाला है जब वे पढ़े लिखों की सभ्यता को तबाह करने की कोशिश करेंगे और पुस्तकें वगैरह फूंक डालेंगे। ऐसा दुर्लभ ज्ञान नष्ट कर दिया जाएगा जिसका अधिकांश भाग वापस नहीं पाया जा सकेगा। एक समय ऐसा भी आएगा कि विश्वव्यापी आग से अधिकांश राष्ट्रों में नरसंहार होगा, धरती जलने लगेगी। जंगल और शहर यूं तबाह होंगे जैसे मोमबत्ती पर लिखे अक्षर। महामारी आएगी इतनी भयंकर कि बूढ़ा, जवान और जानवर कोई नहीं बचेगा। एक ऐसा भीषण भूकंप आएगा कि चारों ओर परेशानी, आसमान, हवा और जमीन से प्रभावित। तब लोग ईश्वर और संतों की याद करेंगे। मुर्दे भी अपनी कब्रों से बाहर निकल आएंगे। महान सातवें साल के बीत जाने पर मारकाट का रौद्र तमाशा होगा। नई शताब्दी बहुत दूर ना होगी। मुर्दे भी अपनी कब्रों से बाहर निकल आएंगे। मानवता व संसार के भले दिन आएंगे। ईंट की दीवारें संगमरमर की हो जाएंगी। तब 750 साल तक शांति रहेगी। मानवता आनंदित होगी। जल स्वच्छ, स्वास्थ्य और फलों की भरमार से खुशी एवं महकता माहौल वापस आएगा।
विचित्र कारणों से भारी तादाद में लोग मरेंगे, कुछ न कर पाने के कारण नेता जनता द्वारा अपमान झेलेंगे। इस प्रकोप का असर संक्रमण रोग की भांति आसपास फैल जाएगा, जटिल समस्याएं खड़ी हो जाएंगी। भावी विश्व ऐसे युद्ध देखेगा जिनमें धर्म के नाम पर जुनून पर ऐसा प्रदर्शन होगा कि हर तरह के दांव पेच इस्तेमाल करने में सांप्रदायिक ताकतें नहीं हिचकेंगी। संसार का हर देश इससे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होगा। आगे रात को लोग सूर्य उदय होते देखेंगे। नास्त्रेदमस का कहना है कि आगे रात को लोग सूर्य उदय होते देखेंगे और साथ ही आदमियों को सुअर के मुखौटे पहने देखेंगे। आकाश से भयंकर आवाजें आएंगी और साथ ही रात के सन्नाटे में क्रूर पशुओं के रोने की आवाजें भी सुनाई देंगी। रात में सूर्य देखने का अर्थ है अंतरिक्ष में युद्ध। आकाश में फेंकी जाने वाली सर्च लाइटों को सूर्य की संज्ञा दी गई है। आकाश से जब मिसाइल युद्ध होंगे तो हवा की गति से कहीं अधिक तेज चलने वाली मिसाइलें बिल्कुल ऐसी नजर आएंगी जैसे सूर्य तेजी से भाग रहा है। सुअर के मुखौटे का भावार्थ है कि जब लोग इस जहरीले गैस से बचना चाहेंगे और सैनिक रासायनिक शस्त्रों से बचने के लिए मुंह पर जो मुखौटे, मास्क व हेलमेट लगाएंगे तो वह सुअर के मुख जैसे ही लगेंगे। भयंकर युद्ध होगा। इस युद्ध में विनाशकारी शस्त्र जो प्रयोग किए जाएंगे उनसे इतने लोग मरेंगे कि चारों ओर मौत की सी खामोशी के सिवा और कुछ नहीं होगा। केवल मुर्दे खाने वाले पक्षियों, चील, कौवे, गिद्ध की आवाज सुनाई देगी। इंसान नजर नहीं आएंगे, बस चारों ओर लाशों की ढेर होगी। नास्त्रेदमस ने इस विनाशकारी युद्ध की तारीख तो नहीं लिखी, लेकिन बहुत से विद्वानों का मत है कि यह युद्ध 20वीं सदी के अंत में अथवा 21वीं सदी के प्रारंभ में होगा। नास्त्रेदमस ने यह भी कहा है कि भारत में एक नई शक्ति का उदय होगा। एशिया में वह होगा जो यूरोप में नहीं हो सका होगा। एक महान व्यक्तित्व भारत में जन्म लेगा और शांतिदूत के रूप में उसकी ख्याति होगी। पूर्व के सभी राष्ट्रों पर वह हावी होगा। वह लोगों में धर्म बांटेगा। एशिया का वह शांतिदूत जब रक्तपात, भूकंप, बीमारियों, अकाल, युद्ध और भय से मानवता बेहाल होगी, तब वह मानव धर्म व मानव प्रेम का संदेश सुनाएगा। उसके संदेश को सुनने के लिए सभी विवश होंगे।